हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग SSC GD पेपर 2023 के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। दोस्तों पेपर हमारा पूरी तरह से 13 फरवरी को संपन्न कराया जा चुका है। हम लोग दोस्तों क्वेश्चंस के लेवल व परीक्षा के पैटर्न व एग्जाम के सभी पक्षों पर बात करते हुए एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ निकालने की कोशिश करेंगे दोस्तों, और अपने सेफ स्कोर के बारे में भी बात करेंगे कि कितना हमारा सेफ स्कोर हो सकता है। तो चलिए दोस्तों बारी बारी से हम लोग सभी पक्षों पर इसके बात करते हैं और अपना एक्सपेक्टेड कट ऑफ जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग जानेंगे कि SSC GD 2023 में टोटल वैकेंसी कितनी थी, तो वो थी दोस्तों छियालीस हज़ार चार सौ तिरपन पोस्ट, यानी जो बाद में बढ़ी हुई थी दोस्तों। तो यहाँ हम लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ निकालने के लिए सभी चीज़ों को बारी बारी से दोस्तों देखेंगे। तो टोटल वैकेंसी थी छियालीस हज़ार चार सौ तिरपन। टोटल आवेदन कितना हुआ था दोस्तों, तो लगभग चौवन लाख के आसपास हुआ था, और परीक्षा देने वाले जो अभ्यर्थी थे वो लगभग दोस्तों चौवन लाख के सत्तर फीसदी थे, यानी आप मान सकते हैं लगभग सैंतीस लाख लोगों ने इस परीक्षा को दिया है। कंपटीशन के लिए कट ऑफ दोस्तों जो आगे बुलाया जाएगा वो वैकेंसी का आठ गुना होगा, जो कि आप लोग जानते ही होंगे। यानी कि टोटल अभ्यर्थी जो कि आगे के लिए बुलाए जाएंगे वो लगभग दोस्तों तीन लाख सत्तर हजार के आसपास होंगे। यानी दोस्तों अगर हम लोग डीपली बारीकी से बात करें तो लगभग दस में से एक अभ्यर्थी को, को आगे के लिए बुलाया जाएगा। यानी जितने अभ्यर्थी ने इस एग्जाम को दिए हैं उसमें से दोस्तों दस में से एक अभ्यर्थी को आगे के लिए कंपटीशन के लिए बुलाया जाएगा। अब चलिए दोस्तों थोड़ा सा आगे बात करते हैं, फिर अपना कट ऑफ जानने का हम लोग प्रयास करते हैं। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, हर बार हर पक्ष को इसमें जानना जरूरी है ताकि हमारे एक अच्छा कट ऑफ निकल सके। परीक्षा का पैटर्न देखें दोस्तों तो टोटल अस्सी प्रश्न था जो कि साठ मिनट का था। यहाँ एक चीज़ आप लोग ध्यान देंगे, इससे पहले जो एग्जाम करवाए जाते थे उसमें दोस्तों नाइन्टी मिनट होते हैं, यानी डेढ़ घंटे और सौ प्रश्न होते थे, लेकिन इस बार टोटल अस्सी प्रश्न थे जो कि साठ मिनट के थे। यहाँ से एक बात और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर समय ज़्यादा मिलता था तो दोस्तों जो रीजनिंग के क्वेश्चन से मैथ के क्वेश्चन थे वो थोड़ा और अच्छे से हल होते थे, लेकिन यहाँ समय का दोस्तों समय अभाव के कारण मैथ के और रीजनिंग के क्वेश्चंस थोड़ा कब हल हुए हैं, ये चीज़ ध्यान रखेंगे हम लोग कट ऑफ जानने में। जीएस, मैथ, रीजनिंग और हिंदी ये हमारे सिलेबस थे। टोटल दोस्तों एक एक टॉपिक से बीस बीस क्वेश्चंस पूछे जाने थे। अब आगे चलेंगे दोस्तों, थोड़ा सा और देखिएगा यहाँ पे दोस्तों हम लोग थोड़ा सा इससे पहले जो हमारा एग्जाम हुआ था SSC GD एग्जाम 2022 का, उसके कट ऑफ पर चर्चा कर लेते हैं। तो उसमें दोस्तों सौ प्रश्न हुआ था, नब्बे मिनट आपका समय मिला था, यानी समय ज़्यादा था, सौ थे, नब्बे मिनट था। टोटल वैकेंसी कितनी थी दोस्तों, तो पच्चीस हजार सात सौ इकहत्तर थी। इस बार कितनी है, छियालीस हजार प्लस है। पिछली बार कितनी थी, पच्चीस हजार सात सौ इकहत्तर। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, कट ऑफ निकालने में इन सभी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है।
ऑनलाइन जो आवेदन किए थे वो लगभग इकहत्तर लाख के आसपास दिए थे और परीक्षा देने वाले अभ्यर्थी दोस्तों पचास लाख थे। यानी इस बार तो केवल सैंतीस लाख दिए हैं, पिछली बार पचास लाख दिए थे, जबकि वैकेंसी टोटल पच्चीस हज़ार सात सौ इकहत्तर थी और इस बार छियालीस हज़ार प्लस वैकेंसी है, लेकिन परीक्षा देने वाले जो अभ्यर्थी थे वो लगभग सैंतीस लाख थे। यानी दोस्तों वैकेंसी इस बार ज़्यादा है, उसके अनुसार हम लोग देखें तो परीक्षार्थी काफ़ी कम थे। आगे देख देखते हैं दोस्तों, तो अगर इस तरफ से हम लोग पिछली बार की बात करें तो जो कट ऑफ बनता था आगे के लिए दोस्तों वो 200 में से एक अभ्यर्थी, और इस बार बन रहा है 10 में से एक अभ्यर्थी। दोस्तों कितना फर्क हो रहा है, इस बार 10 में से जो परीक्षा दी है एक अभ्यर्थी को आगे बुलाया जाएगा। पिछली बार 200 में से एक थे क्योंकि वैकेंसी कम थी और कंप्यूटर पिछली बार इस साल के मुताबिक ज़्यादा थे, जबकि पिछली बार दोस्तों क्वेश्चंस केवल 100 थे और समय डेढ़ घंटे थे। इस बार क्वेश्चन 80 हैं लेकिन समय टोटल 60 मिनट था। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग पिछली बार का दोस्तों कट ऑफ सबसे पहले देखेंगे। देखिए दोस्तों ध्यान ध्यान से, सबसे पहले हम लोग मेल के कट ऑफ के बारे में बात करते हैं। एसएसएफ वैकेंसी का देखते हैं दोस्तों, एसएसएफ वैकेंसी का तो ईडब्ल्यूएस का टोटल 76 मार्क्स गया था। वहीं एससी की बात करें तो 72 मार्क्स थे, एसटी के 71 मार्क्स थे, ओबीसी का 78 मार्क्स था और अनरिजर्व का 79 मार्क्स था। आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वैकेंसी कम थी, कंप्यूटर ज़्यादा से पच्चीस हज़ार सात सौ इकहत्तर वैकेंसी, लगभग पचास लाख लोगों ने एग्जाम दिया था। तो दोस्तों ये कट ऑफ आया था एसएसएफ वैकेंसी का मेल कैटेगरी का, जबकि इस बार दोस्तों दस में से एक अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे। पिछली बार दोस्तों दो सौ में दो सौ में से एक अभ्यर्थी बुलाए गए थे। इतना बड़ा डिफरेंस है दोस्तों। अब थोड़ा सा मेल पर देखते हैं, फिर हम सब इस बारे में दोस्तों अपने कट ऑफ निकालने का प्रयास करते हैं कि 2023 एसएससी जीडी के एग्जाम में हमारा कट ऑफ क्या हो सकता है। फीमेल की बात करें दोस्तों एसएसएफ वैकेंसी का, तो ईडब्ल्यूएस का गया था 76 मार्क्स, एससी का गया था 64 मार्क्स, एसटी का गया था सेवन सिक्सटी वन मार्क्स, ओबीसी का गया था 70 मार्क्स और अनरिजर्व का गया था 72 मार्क्स। थोड़ा सा यहाँ और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जनरल और ओबीसी में बहुत ही कम डिफरेंस देखने को मिलते हैं। ये था दोस्तों फीमेल का कट ऑफ। अब सबसे पहले फीमेल और मेल का देखें दोस्तों तो लगभग सात से आठ नंबर का डिफरेंस आ रहा है। तो ये चीज़ आप आगे भी मान सकते हैं कि मिनिमम दोस्तों सात नंबर का डिफरेंस रहेगा ही रहेगा। अब चलते हैं दोस्तों एसएससी जीडी एग्जाम 2023 के कट ऑफ के बारे में इस तरह से निकालने का प्रयास करते हैं। तो इस तरह से अगर देखें दोस्तों तो इस बार वैकेंसी ज़्यादा है पिछली बार के मुताबिक और इस बार कंपटीटर पिछली बार के मुताबिक काफ़ी कम है, यानी 10 में से एक को बुलाया जाएगा। अब इस चीज़ को ध्यान दें दोस्तों, तो इस बार E W S E W S का दोस्तों जो ओवरऑल दोस्तों कट ऑफ की बात हो रही है, यहाँ पे ये चीज़ ध्यान दीजिएगा आप लोग। तो अगर हम लोग ई डब्ल्यू एस का बात करें दोस्तों तो लगभग 63 के आसपास आनी चाहिए दोस्तों, कट ऑफ पिछली बार से ज़्यादा डाउन रहेगा। एस सी की बात करें दोस्तों तो लगभग 58 आप लोग कह सकते हैं। और इसमें से दोस्तों जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनका कट ऑफ 5 से 7 नंबर तक कम रहने की पूरी संभावना है। एसटी की बात करें दोस्तों तो आप लोग 52 या 57 तक, आप 56 तक आप माप सकते हैं दोस्तों। अगर ओवरऑल पूरा बात करें, पिछली बार को देखें, इस बार को देखें, और अगर ओबीसी की बात करें दोस्तों तो लगभग इसकी 65 आनी चाहिए। और दोस्तों अनरिजर्व की भी 65 या 66, 67 तक आना चाहिए। इससे ऊपर तो दोस्तों जाने की पूरी बिल्कुल भी संभावना नहीं है, क्योंकि दोस्तों पिछली बार वैकेंसी काफ़ी कम थी और कंपटीटर काफ़ी ज़्यादा थे, उसके मुताबिक 200 में से एक अभ्यर्थी को आगे के लिए बुलाया गया था और इस बार दोस्तों 10 में से एक को बुलाया जाएगा। तो इस चीज़ को देखते हुए दोस्तों हम लोगों ने एक अच्छा एक्सपेक्टेड कट ऑफ निकालने का प्रयास किया है। दोस्तों मुझे लगता है आप लोग भी इस वीडियो से हमारे संतुष्ट होंगे। तो दोस्तों आगे कोई अगर अपडेट मिलती है तो हम लोग फिर इस पर बात करेंगे। Thanks for watching.